नमस्कार सभी लोगों को मैं रोहित कौशिक और आज मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहता हूँ नैचुरल फार्मिंग के बारे में और बहुत से कमेंट भी आते हैं यूट्यूब पर पूछते हैं कि क्या है नैचुरल फार्मिंग तो आपको बताना चाहता हूँ कि नैचुरल फार्मिंग एक सरल वाचा में जिसे हम कह सकते हैं कि प्रग्रती से छेड़ छाड़ाना करते हुए हमने जो कीट नाशकों का जो उपयोग करना है वही करना है जो हमारे नैचुरल है गाय के गोमुतर से जो हम दोवाई कीत आर करते हैं उसी तरीके से इसमें इसमें तुन तरह के फंजी साइड आते हैं दो तरह के टॉनिख है और दो-तील तरह की ही कीट नाशक है मैं आपको बताना चाहता हूँ की नैचुरल क्रिशी जो प्राक्रतिक क्रिशी है इसके जो जर्म दाता है उसी रुभाश पाले करजी है उनसे ट्रेनिंग प्राप्त करने के बाद और उनसे ये सीखने के बाद की जब जंगल में पेड़ पौधे स्वस्त रह सकते हैं बीना खात पानी के तो हमारे खेत में फसल क्यों नहीं और आप जानते हैं कि प्राक्रतिक क्रिशी से और रसाइनिक क्रिशी से होने वाले लाप के बारे में रसाइनिक क्रिशी से राप कोई नहीं है नुकसान है हमारी जमीन का और एक अध्यन में भी पता चला कि कल ही एक न्यूज देख रहा था उसमें बता र लेकिन आपको पता है कि जो एक छोटा बच्चा है जब माँ बच्चे को जर्म देती है और वो करस्टॉल जिसे कहते हैं गाड़ा पीला दूद जो मां का होता है वो पीने के बाद जब टैस्ट किया गया तो पाया कि उस दूद में भी बहुत सारा विशेलाइक क्यामिकल है क क्योंकि हमने जो कुछ खाया वो जहर खाया तो अगर इससे हमें बाहर निकलना है तो हमने चुटना हो का रास्ता प्राक्टिक रिशी का और यह जो घटक है सुभाश पाले कर विदी से यह मैं बनाता हूं जिसमें अगनी अस्तर एक है माइक्र न्यूटियंट सबधान एक जो कि अनाद से त्यार किया जाता है नीम आस्तर तीन है जो कि नीम से त्यार किया जाता है गोमुत्र में पका करके उबाल करके और फंजी साइड के लिए यह घटक काले दाग काली डंडी जो चे ब्लैक रॉड ब्लैक स्पॉड कहते हैं पाउड़ी मिल्डियो के लिए तो जो बदबू है इसकी जो फ्रेग्रेंस है वो कीट को नजदीक नहीं आने देती तो मेरा आप सभी से ये अन्रोध है कि हमें अगर चुनना है तो प्राक्रतिक रिशी को चुनना होगा अच्छे रेड भी सबजियों के मिल रहे हैं सेहसे भी खिलवार नहीं है भी लटी भी खराब नहीं है हर चीज जब हमें मिल रही है तो हमें क्यों ना करें हम यュe सारे चीज़ें खुर भी बना सकते हैं ख्रिदने के लिए मुझे आप पंटेक्ट कर सकते हैं मुझे इसके लिए गर्वंन्रेंट लाइसेन्स मिला है और मैं ये हिमाचल में तैसिल कंडाहट जीला सूरन में इसको बहुत कम कीमत पर लोगों तक वित्रत करता हूँ और खुद भी साथ साल का अनुभो मेरा प्रैक्रतिक्रिशी का रहा है